नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। रात गई तो तारे चले गए, गैरों से क्या गिला जब हमारे ही चले गए। हम जीत सकते थे कई बाजियां, बस कुछ अपनों को जिताने के लिए हम हारे चले गए। जी आपने सही सुना, हम आज की डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयां और बहुत सी गुड विशेस हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। असंभव को संभव बनाना चाहते हो तो नामुमकिन को मुमकिन करो। दुनिया के लिए सबसे बड़ा आदमी बनना चाहते हो तो कभी किसी के सामने अपनी बड़ाई मत करना। सोच बदलने से और दोस्तों को छोड़ने से किसी की लाइफ खत्म नहीं हो जाती। आगे बढ़ना है तो बदलाव जरूरी है। मैं दुनिया को अकेले बदल नहीं सकता, लेकिन समुंदर में पत्थर डालकर बहुत सारी लहरें उठा सकता हूं। जो सच्चे होते हैं वो अक्सर धोखा खा जाते हैं और जो झूठे होते हैं वो अक्सर धोखा दे जाते हैं। नदी पार करनी है तो कूदना पड़ेगा, चाहे तुम्हें तैरना ना आता हो। खड़े होकर देखने से आप कभी भी नदी पार नहीं कर पाओगे। सफलता के लिए जरूरी है कि सफल होने की आपकी कामना असफल होने के डर से बहुत ज्यादा और बढ़कर होनी चाहिए। हमें जो मिलता है उससे हम जीवन चलाते हैं, पर हम जो देते हैं उससे हम हमारा जीवन बनाते हैं। उनके साथ मत भागो जो रोज रोज एक ही रास्ते पर भागते हैं, उनके साथ भागो जो रोज अलग अलग रास्तों पर भागते हैं। क्योंकि अगर आप रोज एक नई जगह पर जाओगे तो कुछ तो नया मिलेगा, जिसे देखकर आप भी कुछ नया कर सकते हो। जैसा आप सोचोगे वैसा बिल्कुल नहीं हो सकता है, पर जैसा आप करोगे वैसा यकीनन हो सकता है। जब सब आपके खिलाफ जा रहे हों तो याद रखिए, हवाई जहाज हवा के विरुद्ध उड़ान भरता है। अगर आपने एक बार भी मैदान छोड़ा तो आदत हो जाएगी। जीतना चाहते हो तो कभी भी मैदान मत छोड़िएगा। इंसान को अपनी ओर खींचने वाला इस दुनिया में कोई चुंबक है तो वो केवल प्रेम है, इसलिए सबसे प्रेम करो। सारे निशान दिखाई नहीं देते, सारे जख्म भरते नहीं। कड़वा बोलने से पहले एक बार सोच लें तो बेहतर होगा। कभी भी कामयाबी को दिमाग में और नाकामयाबी को दिल से नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कामयाबी दिमाग में घमंड पैदा करती है और नाकामयाबी दिल में मायूसी पैदा करती है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग रहने वाला है सफ़ेद यानी कि वाइट कलर, और आपके लिए जो है शुभ अंक यानी कि लकी नंबर रहने वाला है नंबर नाइन। आज आपको जो है कुछ लोगों को अपने साथियों का सहयोग करना पड़ सकता है, यानी कि आज आपको अपने साथियों की मदद करने का मौका मिलेगा। कुछ लोग आपके काम की सराहना भी करेंगे। मदद ज़रूर कीजिए, मदद करने के लिए आप हमेशा तैयार भी रहते हैं। अगर आप अपने काम में सौ प्रतिशत सफलता चाहते हैं तो उसके लिए अपना व्यवहार थोड़ा कूटनीति भरा रखें, यानी कि सोच समझ कर चलिए कि आपको किस चीज़ पर कैसा रिएक्ट करना चाहिए, कौन सा कदम किस दिशा में रखना चाहिए। प्लानिंग के साथ चलिएगा। आपको टीम के साथ थोड़ा प्रेम और शक्ति भरा व्यवहार करना पड़ सकता है आज के दिन। इसी में आपके लिए सफलता का मूल सूत्र है, क्योंकि अगर आप ढील देंगे तो ज़्यादातर काम सिरे नहीं चढ़ पाएगा। आज खिलाड़ियों, एथलीट और दौड़ भाग करने वाले व्यक्ति को विशेष रूप से सावधानी भी रखनी पड़ सकती है। वित्त क्षेत्र के अधिकारियों को ज़्यादा अनुकूलता रह सकती है। बाकी स्वास्थ्य से रिलेटेड आप जो हैं ठीक ठाक रहेंगे। इसके साथ ही आज किसी भी परिस्थिति में अपना जो कॉन्फिडेंस है, सेल्फ कॉन्फिडेंस बनाकर रखना बहुत ज़रूरी है आपकी राशि वालों के लिए। तरक्की के नए रास्ते खुलने से आपके भाग्य बहुत अच्छे रहेंगे, सहयोग मिलेगा और इस समय परिस्थितियां अनुकूल बनेंगी। आपको जो है इसका पूरा पूरा मौके का फ़ायदा उठाना होगा। संतान से रिलेटेड किसी तरह की चिंता बनी रह सकती है। स्टूडेंट्स के किसी प्रोजेक्ट में विफलता के कारण उनके आत्मबल में कमी आ जाएगी, यानी कि जो प्रोजेक्ट में आप काम कर रहे थे, आप में से कुछ स्टूडेंट्स का जो है प्रोजेक्ट स्वीकारित नहीं किया जाएगा, विफलता हाथ लग सकती है। तो अपने आपके जो पेरेंट्स हैं, जो पेरेंट्स लोग हैं, उनको चाहिए कि अपने बच्चों का जो है आत्मबल बढ़ा कर रखे, धैर्य बनाकर रखे। माता पिता को भी बच्चों के साथ समय स्पेंड करना चाहिए तो बेटर रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। आज आपको किसी भी मामले का आपका टाल मटोल रवैया नुकसान पहुंचा सकता है। अपने लिए पूरा जो है शेड्यूल तैयार रखें और उसकी सख्ती के साथ पालन करें। आपको लोगों पर ज़्यादा विश्वास रखना और उनको समय देना ज़्यादा ज़रूरी है। कुछ लोगों को टारगेट हासिल करने में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। जॉब पाने या उसे बनाए रखने के लिए आपको ज़्यादा प्रयासों की ज़रूरत होगी। कुछ लोगों को सेहत का विशेष ध्यान भी रखना है, ऐसे सितारे आपके बता रहे हैं। भाग्य से ज़्यादा अपने कर्म पर विश्वास कीजिए। कर्म ही प्रधान होता है। कर्म करने से भाग्य अपने आप ही साथ देना शुरू होता है, क्योंकि कहते तो हैं नेकी कर दरिया में डाल। नेकी करते जाइए और ज़रा गुप्त रूप से कीजिएगा, फिर देखिए आपको क्या मिलता है और सफलता भी सुनिश्चित मिलेगी। वरिष्ठ अधिकारियों का सहयोग भी मिल सकता है, सलाह ज़रूर लीजिएगा। कभी-कभी शक और क्रोध की वजह से भाइयों के साथ मतभेद हो सकता है। अपनी मनों की वृत्ति को पॉजिटिव बनाकर रखना ज़रूरी है और थोड़ी सी सावधानी आपको कई परेशानियों से बचा सकती है। जी हाँ, अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर में आज मार्केटिंग से रिलेटेड कार्यों और संपर्क सूत्रों पर ज़्यादा ध्यान दें। बड़े और लाभदायक ऑर्डर मिल सकते हैं। स्टूडेंट्स को नौकरी से रिलेटेड कोई आवेदन पत्र आने की संभावना भी बन रही है। जी हाँ, नौकरी में सफल होने के लिए आपको प्रयास भी करना पड़ेगा। समय जो है प्रबंधन पर ध्यान लगाना होगा। समय की आपको आज जो है कदर करनी पड़ेगी। टारगेट की टाइम लाइन जो है उसको ध्यान रखिएगा कि टारगेट को कब कंप्लीट करना है। कहीं ये ना हो कि आप आलस में पड़ जाएं और आपको जो टारगेट है वो कंप्लीट ही ना हो पाए समय पर। तो आज आपको थोड़ी सी सतर्कता इस चीज़ पर बरतनी होगी। व्यवसायिक क्षेत्र में सहयोगी और कर्मचारियों का पूरा साथ मिलने वाला है आज के दिन। इससे उत्पादन क्षमता में वृद्धि होगी। जिनकी फैक्ट्रीज हैं उनको बहुत ही ज़्यादा फायदा हो मिल सकता है, नए ऑर्डर्स मिल सकते हैं। आपका जो है विश्वास करना होगा आपको अपने अधिकारियों पर, जिससे जो है उनका मनोबल बढ़ेगा और कार्यक्षमता भी बढ़ेगी। इससे आपको बहुत ही हद तक फ़ायदा हो मिल सकता है। आपकी टीम आपके कामों को समय पर पूरा करने में मदद दिलवा सकती है। अपने आसपास के लोगों के साथ कूटनीतिक व्यवहार करना होगा। ढील मत दीजिएगा, जैसा कि मैंने पहले भी कहा था। आज थोड़ा जो है थोड़ा गुस्से में, थोड़ा एटीट्यूड के साथ भी काम करवाइए तो ज़्यादा नतीजे अच्छे देखने को मिल सकते हैं। साथ ही साथ में आज है कपड़े के व्यापारियों को इतना धन लाभ नहीं मिल पाएगा जितना उन्होंने सोचा था। थोड़ी बहुत गिरावट आपके काम में देखने को मिल सकती है, लेकिन हाँ थोड़े दिन के बाद ही आपको इससे जो है आप देखेंगे कि कैसे बढ़ोतरी हो चुकी है, तो आपको ज़्यादा आने वाले दिनों में फ़ायदा देखने को मिल सकता है। वैसे भी अप्स एंड डाउन्स हर जगह चलते ही रहते हैं, इसलिए फालतू की चिंता मत कीजिएगा। हर दिन एक जैसा नहीं होता। मैं तो हमेशा मोटिवेट करती रहती हूँ कि हर दिन एक जैसा नहीं होता, सुख दुख तो आते ही रहते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य कहता है कि पेट से रिलेटेड कुछ समस्याएं पैदा हो सकती हैं। गरिष्ठ और मसालेदार भोजन से आपको परहेज आज करना है, बहुत ज़रूरी है। आज स्पेशली मैदे की चीज़ों का सेवन मत कीजिएगा, वो बहुत ही नुकसानदायक हो सकती है। पैर में मोच आ सकती है छोटी मोटी, चलते दौड़ते समय आप सावधानी बरतिएगा। और हाँ, अगर आप किसी स्टूल पे चढ़कर या सीढ़ी पर चढ़कर कुछ काम करेंगे तो ज़रा ध्यान रखना होगा, सावधानी बरतिएगा। आंखों का संक्रमण आपके स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है, आंखों में जलन वगैरह हो सकती है, प्रॉपर इलाज करवाइएगा। और हाँ, पॉजिटिव वातावरण की वजह से थकान व तनाव भी हो सकता है। पॉजिटिव सोच रखें, पॉजिटिव रवैया रखें, पॉजिटिव लोगों का साथ रखें तो सब कुछ आपका ठीक होगा। चलिए बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो आज लव लाइफ कहती है कि प्रेम संबंधों में फिजूल समय नष्ट मत कीजिएगा। जीवन साथी और परिवार की सलाह आपके कामों को और अधिक आसान बना सकती है। अपने साथी पर भरोसा रखिए और उन्हें प्यार दीजिए, वे आपको खुश रखेंगे।
इसी के साथ ही आपको प्यार भी मिलेगा, धैर्य रखिएगा, आपका साथ ही आपकी भावनाओं को ज़रूर समझेगा। रिश्तों में बहुत ही मधुरता नजर आ रही है। पे आज जो है पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। प्रेम संबंधों में ईगो की वजह से कुछ अलगाव की स्थितियां बनेंगी, इसलिए अपने व्यवहार को संयमित बनाकर रखेगा। तो बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके लिए कहता है कि आज आपको जो है किसी का दिल दुखाना नहीं चाहिए। जी हाँ, अगर आप किसी का दिल नहीं दुखाएंगे तो भगवान आपसे बहुत ही खुश होंगे। साथ ही साथ में आज आपको जो है किसी भी प्रकार से आपको किसी को कष्ट भी नहीं देना है। साथ ही में अगर आप गुप्त रूप से ज़रूरतमंदों की मदद करते हैं या किसी अनाथालय में कोई पैसा वगैरह देते हैं या कोई चीज़ें देते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, किसी एक व्यक्ति की भी अगर आप मदद कर देते हैं तो इससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा और आपको भी बहुत अच्छा फील होगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।